Hi everyone, कैसे हैं आप सब, आप सबे का मेरे YouTube चैनल पे, बहुत बहुत स्वागत, आज मैं बताने जा रही हूँ आपको एक लेडी स्कोटी की बुंती, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये मैं मेरून शेड में बना रही हूँ, ये कैसे बनती है, तीन घर की बुंती है, ये कैसे बनत परके उपरसे ऐसे पलटके ये घर की ऐसे बुणा, पhir दागा आगे किया, और ये जाली dot Do Allee, ये होगया 3 के 3, इसी तरह से है, जो ये वाली सीदी स्लाई ऐसे ही बनेगी और जो हमारी इसके बाद उल्टी स्लाई आती है, वो उल्टी स्लाई ही बनेगी, उसमें कोई बन फिर है जो तीसरी जो सीधी स्लाई आती है उसमें सिर्फ इतना सा होता है कि ये वाला घर ये थर्ड वाला घर है जो इधर चेंज होता है वो मैं आपको तीसरी स्लाई में बताऊंगी जब तीसरी सीधी स्लाई आएगी और ये वाली स्लाई हमने ऐसे ही बनानी है ऐसे ही कम्प फिर तीसरी स्लाई में मैं आपको बताऊंगी कि ये कैसे आएगी अब आप बुर्णे के साथ कुदरत के नजारे ले सकते हैं ये बरसाथ के बाद का मौसम देखी आप बहुत ही सुन्दर सुहाओना लग रहा है बारिश तीन चाद दिन कंटिनीव बारिश होने के बाद हमारे पहाडों की सुन्दरता का वहिंगम द्रिश्य आप देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर बहुत ही लाजवाब बरसाथ के मौसम में बुर्णे का भी अपना ही मजा होता है गर्मियों में तो ऐसे भी बुर्णे को बन नहीं करता बरसाथ के मौसम में तीन चाद दिन कंटिनीव अंदर रहके आज चौथे दिन बाहर निकलने का मौका मिला तो फिर मैंने सुचा क्यों ना आपको बाहर का द्रिश्य भी दिखाया जाए बुर्णे के साथ साथ हमारे पहाड़ों में है जो ठंड शुरू हो गई है और इस बरसाथ ने नुकसान भी बहुत ठर जगा ही बहुत नुकसान किया है कंटिन्यू बारिश हो रही है है कि इस तरह से बुंटे हुए मैं पूरी यह सीधी इसलाई कंपलीट कर ली अब हम ओल्टी स्लाई है बारिश ने गब फिर जब सीधी इसलाई पहाएं गैसा है तो मैं आपको बताओं की, जो कैसे बंगी अ आप मुझे कमेंट करके बताएं आपको कैसी लेगी पहाडों की सिनरी आपको कार्डिकन बनाना चाहते हैं तो इस बूंती में आप जो सलाईयां मोटी लें क्यूंकि यह जो वूल है यह नो नमबर में चलने वाली है और मैं इसको साथ नमबर में बना रही हूँ क्यूंकि मैं चाहती थी कि इसमें जो जाली की तरह यह बुंती आए जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें चोट-चोटे से होल दिख रहे हैं मैं चाहते थी कि ये बडे-बडे सी होल इसमें नजर आít इसलिए इनने साथ नमबर की स्लाई में ये बनाया है नौ नमबर की स्लाई में ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं आना था इसलिए, नो नमबर में मैंने ट्राई किya था, नो नमबर में इसकी, अच्छे से सवाई नहीं आ रहे थी, फिर मैं साफ नमबर में बनाया, साफ नमबर में यह अच्छे से आ गया, अब ये होगी, इसकी उल्टी सलाई complete, अब आया हम सेकंड सीधी सलाई में, सीधी सलाई में अब हमने क्या करना है, पहले हमने स्टिच ऐसे ही उठाया था, इस बार है जो दो घर ऐसे उठाने, फिर यह जाली वाला घर है, इसके ऐसे, इसके तीसरा घर इसके उपर से ऐसे क्रॉस किया, और यह ऐसे और ऐसे, जाली जब आप इसको बुनेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा, कि यह कैसे है जो पलटा जाएगा, बस इतनी सी ही यह बुनती है, थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो, अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को शेर करें, थैंक्च यू, टेक केर, बाबाई